Hello guys, welcome to Real Car Facts and कैसे आप सब लोग। तो गाइस आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं माइक्रो एसयूवी सेगमेंट की कार की। एंड जिस कार की हम बात कर रहे हैं ना, ये इस सेगमेंट की टॉप कार में से एक है। तो गाइस आज हम बात करने वाले हैं Tata Punch की। एंड सबसे पहले मैं बता दूं यार, टाटा का टॉप सेलिंग प्रोडक्ट है ये। एंड अगर आप इसकी सेल्स रिपोर्ट भी देखोगे हर मंथ की, तो 10,000 प्लस यूनिट ये कार सेल कर रही है। तो आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि किन लोगों को ये कार कंसिडर करनी चाहिए एंड किन लोगों को ये कार अवॉइड करनी चाहिए। तो बात करते हैं सबसे पहले, अगर आपकी रिक्वायरमेंट में आपको एक ऐसी लो बजट कार चाहिए जिसमें आपको एक एसयूवी वाली फील आ जाए। अब याद रखना, मैं बात लो बजट से कह रहा हूं because ये कार आपको 6 लाख के ब्रैकेट से स्टार्ट होती है एंड अप टू 10.5 तक जाती है। बट इसके जो वैल्यू फॉर मनी वेरिएंट है वो इसके लोअर वेरिएंट्स है। अगर आप प्योर एडवेंचर तक जाओगे तो मैं आपको ये रिकमेंड करूंगा कि अगर आप ये कार प्लान कर रहे हो तो इसके स्टार्टिंग वेरिएंट्स की तरफ जाएं, इसके टॉप वेरिएंट की तरफ ना जाएं, because उस रेंज में आपको इससे अच्छे प्रोडक्ट मिल जाएंगे। सो गाइस, अगर आपकी रिक्वायरमेंट ऐसी है कि आपको एक लो बजट में एक ऐसी कार चाहिए जो आपको एक एसयूवी वाला फील दे, तो आप डेफिनेटली इस कार को कंसिडर कर सकते हो, because इस कार को मैंने पर्सनली भी यूज किया है एंड ये कार आपको एक एसयूवी वाला फील डेफिनेटली देती है। तो अगर आपकी रिक्वायरमेंट ऐसी है कि अगर आपको एक एसयूवी कार चाहिए वो भी एक लो बजट में, तो डेफिनेटली आप इस कार की तरफ जा सकते हो। बात करें सेकंड पॉइंट की, अगर आपका ड्राइव मोस्टली हाईवेज पे ज्यादा रहता है और आपको हाईवेज पे एक स्टेबल कार चाहिए तो उस केस में भी आप डेफिनेटली इस कार को कंसिडर कर सकते हो, because इसकी स्टेबिलिटी की अगर मैं बात करूं तो ये हाईवे में बहुत ज्यादा स्टेबल कार है। अच्छी ग्राउंड क्लियरेंस तो आपको ऑफर करती है, साथ साथ इस ग्राउंड क्लियरेंस के बावजूद भी गाड़ी में इतना ज्यादा बॉडी रोल आपको फील नहीं होगा, काफी स्टेबल होकर चलती है। इसका कर्व वेट भी काफी ज्यादा है, उस वजह से भी आपको एक प्रॉपर स्टेबिलिटी आपको ये प्रोवाइड करती है हाईवेज में। तो एक काफी स्टेबल कार है ये एंड हाईवे ड्राइविंग के लिए तो मैं इसको जरूर रिकमेंड करूंगा। अगर आपका बजट भी लो है और आपको इस सेगमेंट में कोई कार ढूंढ रहे हो तो इस कार को डेफिनेटली चेकआउट करेगा। इस काफी अच्छी स्टेबिलिटी प्रोवाइड करती है। स्टीयरिंग फीडबैक भी बहुत प्यारा है इस कार का, काफी लाइट स्टीयरिंग आपको फील होगा हाईवे सिटी में एंड वहीं हाईवेज में जब आप जाओगे तो आपको थोड़ा सा स्टिफनेस, थोड़ा सा हार्डनेस दिखेगी स्टीयरिंग में, जो कि आपको अच्छा कंट्रोल देगी हाईवे ड्राइविंग के टाइम पे। तो हाईवेज के लिए इस कार को मैं बहुत कंसिडर करूंगा। अगर आपका इस बजट में कोई कार देख रहे हो तो डेफिनेटली अगर आपकी रिक्वायरमेंट में हाईवे ट्रैवलिंग ज्यादा है तो उस केस में भी आप इस कार को कंसिडर कर सकते हो। नेक्स्ट पॉइंट की अगर मैं बात करूं, आपको एक ऐसी कार चाहिए जो आपको एक सेफ्टी प्रोवाइड करे। आपको सेफ्टी के लिए आपको कंसर्न होने की जरूरत नहीं है इस कार के साथ, because 5 star safety rating के साथ ये कार आती है। एंड अगर बात करूं इस सेगमेंट की, इस माइक्रो एसयूवी सेगमेंट की, तो उसमें ये इकलौती ऐसी कार है जो आपको 5 स्टार सेफ्टी दे रही है। तो इस सेगमेंट में कम बजट में अच्छी सेफ्टी के साथ ये कार आपको दी जा रही है और अगर आपकी रिक्वायरमेंट सेफ्टी है तो डेफिनेटली आप इस कार को कंसिडर कर सकते हो गाइस। नेक्स्ट पॉइंट की अगर मैं बात करूं, कई लोगों का मानना है कि इस बजट रेंज में जितनी भी कार्स आ रही हैं उसमें सबसे बढ़िया सस्पेंशन आपको इस कार में देखने को मिलेगा। काफी अच्छा सस्पेंशन ट्यून किया गया है इस कार में एंड कितनी भी खराब रोड्स हो, कैसी भी रोड्स हो, आपको डिस्कम्फर्ट फील नहीं होगा। जब भी आप इस कार को चलाओगे तो डिस्कम्फर्ट आपको फील नहीं होने वाला। बहुत अच्छा सस्पेंशन ट्यून है, तो आपको एक कंफर्टेबल राइड देता है ये कार। 90 डिग्रीज ओपनिंग डोर आपको इसमें मिल जाते हैं। एल्डर लोग अगर आपके घर पे तो इजीली इस कार में चढ़ना उतरना बहुत ईजी हो जाता है उनके लोगों के लिए भी। तो उस केस में भी आप डेफिनेटली इस कार को कंसिडर कर सकते हो गाइस। तो गाइस ये तो रहे इसके कुछ पॉजिटिव पॉइंट्स। अब बात करते हैं इसके कुछ नेगेटिव पॉइंट्स की एंड जिसकी वजह से आपको इस कार को अवॉइड करना चाहिए। अगर बात करें आपकी रिक्वायरमेंट ऐसी है कि आपको एक कार में आपको चाहिए कि बहुत स्मूथ इंजन हो, बहुत रिफाइंड इंजन हो, NVH level बिल्कुल लो हो, नॉइज एंड वाइब्रेशन जैसा इशू आपको फेस ना करना पड़े, उस कंडीशन में आप इस कार की को छोड़ ही दे तो बढ़िया है, because engine इतना ज़्यादा रिफाइंड नहीं मिलेगा, नॉइज एंड वाइब्रेशन है कार में। तो ये एक पॉइंट है जिसको मैं आपको बताऊंगा। अगर आपकी रिक्वायरमेंट में ये चीज़ है तो उस केस में आप Punch की तरफ ना जाके बाकी इस सेगमेंट में और कार्स भी हैं जिनमें आपको अच्छा रिफाइंड इंजन मिल जाता है। ऑल्दो ये 3 सिलेंडर इंजन के साथ आती है, इस सेगमेंट में आपको और कार्स भी हैं जो 4 सिलेंडर इंजन ऑप्शन के साथ आ रही है जिनमें NVH level बहुत कम है। तो अगर आपकी रिक्वायरमेंट ऐसी है तो उस केस में भी आप इस कार की तरफ ना जाए तो सही है। नेक्स्ट पॉइंट की अगर मैं बात करूँ फीचर्स की, तो फीचर्स इस कार में आपको हो सकता है थोड़े कम फील हो, because इस सेगमेंट में कोई ऐसी कार भी है जो इससे ज़्यादा फीचर्स आपको ऑफर कर रही है। तो उस केस में भी अगर आपकी प्रायोरिटी फीचर्स भी है और आपको एक फीचर लोडेड कार चाहिए तो उस केस में भी आप इस कार को कंसिडर ना करके किसी और कार की तरफ देख सकते हैं। इस सेगमेंट में और कार बाय the way है ऐसी जो आपको इससे ज़्यादा फीचर्स दे रही है। नेक्स्ट पॉइंट की अगर मैं बात करूं, अगर आप फिट एंड फिनिश, आपको अपनी कार में परफेक्ट कार चाहिए, फिट एंड फिनिश के मामले में अच्छी फिट एंड फिनिश चाहिए, तो उस केस में भी आपको Punch डिसअपॉइंट कर सकती है, because fit and finish के इशू इस कार में है। इनफैक्ट टाटा की और कार्स में भी आपको मिलेंगे। तो फिट एंड फिनिश का इशू इस कार में भी है, एग्जिस्ट करता है। एंड अगर आपकी रिक्वायरमेंट ऐसी है कि आप भैया इससे तो नहीं इसको नहीं देख सकते, मतलब आपको फिट एंड फिनिश बिल्कुल परफेक्ट चाहिए एंड आप बिल्कुल कॉम्प्रोमाइज़ नहीं कर सकते इस चीज़ से, तो उस केस में भी आपको इस कार की तरफ नहीं देखना चाहिए, आपको और कार्स मिल जाएंगी अच्छी फिट एंड फिनिश के साथ। बात करें नेक्स्ट पॉइंट की, अगर आपको चाहिए बिल्कुल पैपी इंजन चाहिए, बिल्कुल ऐसा इंजन चाहिए जो बिल्कुल जब भी आप एक्सेलरेट करो तो कार रिस्पॉन्स करे तुरंत, अच्छा पिकअप हो कार का, तो उस केस में भी मेरे हिसाब से आपको इस कार को ज़्यादा कंसिडर नहीं करना चाहिए, because 1.2 लीटर इंजन इसमें आपको मिलता है, जो कि सर कर्व वेट ज़्यादा होने की वजह से ना उतना रिस्पॉन्सिव आपको नहीं फील होगा। अगर आप एक नॉर्मल स्पीड में ड्राइव करते हो, आपकी जो मैक्सिमम स्पीड 100, 90, 100 के आसपास करते हो तो उस केस में तो फिर ठीक है, बट अगर आप चाहते हो क्विक एक्सेलरेशन अपनी कार से, तो उस केस में आपको फील हो सकता है कि इंजन इतना ज़्यादा रिस्पॉन्स नहीं कर रहा, थोड़ा बहुत अंडर पावर आपको ज़रूर फील हो सकता है। हिल्स में भी बात करूं, अगर आप हिल्स में प्रॉपर 5 लोग बैठे हो, अच्छा खासा लगेज आपके साथ है, तो उस केस में भी कार थोड़ी दबी हुई आपको फील होगी। आपको हो सकता है कि वो पावर इस कार से ना मिल पाए। तो अगर आपका भी हिल्स ड्राइविंग ज़्यादा है और आप लोग पूरी फैमिली के साथ 5 लोगों के साथ अच्छे खासे लगेज के साथ ट्रैवल करते हो, तो उस केस में भी मेरे हिसाब से आपको इसको कार को कंसिडर नहीं करना चाहिए, because कहीं ना कहीं आपको फील होगा, because इसका कर्व वेट इस कार का अच्छा है, जो कुछ चीज़ों में इसको पॉजिटिव भी देता है, because इस कर्व वेट की वजह से इसको स्टेबिलिटी अच्छी मिलती है हाईवेज पे। बट वहीं जब बात करते हैं हिल्स में, चढ़ाई के टाइम पे, स्लोप में, इसको थोड़ा सा आपको अंडर पावर फील हो सकती है कार। तो अगर आपकी ज़्यादा ड्राइविंग हिल्स पे और आप लोग 2 लोगों के साथ तो आपको इतना फील नहीं होगा, 2 लोगों के साथ तो अगर आप थोड़ा बहुत लगेज है, 2 लोग ट्रैवल कर रहे हो, 3 लोग ट्रैवल कर रहे हो, तो आपको इतना फील नहीं होगा। बट अगर आप ज़्यादा लोग ट्रैवल कर रहे हो तो हो सकता है आपको थोड़ा वो अंडर पावर वाला इशू फील हो। एक और पॉइंट मैं यहाँ पे मेंशन करूंगा माइलेज को लेके। माइलेज भी अगर मैं बात करूं सिटी के लिए, स्पेसिफिकली सिटी की बात करूं मैं, तो सिटी में अगर आप एक्सपेक्ट कर रहे हो इस कार से कि आपको बहुत अच्छा माइलेज निकाल के देगी, वैसे तो अगर यार आप देखोगे 1.2 लीटर इंजन जितने भी सेगमेंट में कार आ रही है आसपास ही आपको माइलेज मिलेगा। इसमें थोड़ा लोअर साइड मिलेगा आपको 12-13, अगर ज़्यादा ट्रैफिक कंडीशन ज़्यादा ही हाई है, आपके बम्पर टू बम्पर ट्रैफिक है आपके एरियाज में, तो आपको 11-12 तक भी इसका माइलेज आ सकता है। और अगर ट्रैफिक कंडीशन स्मूथ है, ज़्यादा नहीं है, तो 13 to 15 के बीच में माइलेज देती है सिटी में। हाईवेज में अच्छा माइलेज आपको निकाल के देगी अगर आप इसको ढंग से चलाओगे, डिसेंट स्पीड मेंटेन करके बिलो 100 2000 RPM से नीचे चलाओगे तो आपको हाईवेज में ये कार 20 प्लस माइलेज भी निकाल के दे सकती है। हमारे चैनल में इसके वीडियोस हैं जहां पे हमने इसको टैंक टू टैंक टेस्ट की है इसकी माइलेज, और आप वो वीडियो चेकआउट कर सकते हो। इसमें इसने हम आपको 20 प्लस माइलेज निकाल के देती है। तो हाईवेज में बहुत अच्छी माइलेज आपको इस कार से मिलती है। तो गाइज यही कुछ पॉइंट है, अगर आपके रिक्वायरमेंट्स के साथ ये पॉइंट मैच कर रहे हो तो उसके बेसिस पे आप इस कार को सिलेक्ट या फिर इग्नोर कर सकते हो। तो गाइज इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज लाइक जरूर कीजिएगा इस वीडियो को। आपके एक लाइक से हमें बहुत सपोर्ट मिलता है, बहुत इंकरेजमेंट मिलती है और नई वीडियोस बनाने के लिए। तो गाइज इस वीडियो में तो इतना ही, मैं मिलता हूं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।